Welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ विंटर स्किन केयर पैक्स। अगर आपके चेहरे के ऊपर पिंपल हो, एक्नी प्रॉब्लम्स या ड्राई स्किन, oily skin, इन सब के सोल्यूशन मैं आपको एक ही वीडियो में बताने वाली हूँ। क्योंकि विंटर में सबको एक कॉमन होता है कि विंटर में स्किन ज़्यादा ड्राई होने की वजह से पिंपल, एक्नी, ड्राई स्किन की वजह से स्किन पे इचिंग, इरिटेशन होता है। इन सब का सोल्यूशन मैं आपको एक ही वीडियो में सम होम रेमेडीज़ आपको शेयर करूँगी। अगर आपके चेहरे के ऊपर पिंपल्स है तो आप इस होम रेमेडी को यूज़ कर सकते हो।
इसके लिए हमें लेना है एक बॉल में मिल्क लेना चाहिए। मिल्क में हमें ऐड करना चाहिए one tablespoon wild turmeric कस्तूरी हल्दी ऐड करना है। ऐड करके इसको मिक्स करना चाहिए। इसमें कच्चा मिल्क में ऐड करना है। इससे आपका फेस पे पिंपल एक्ने दूर हो जाएंगे और इसको आप ओवरनाइट मास्क की तरह भी अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ जहाँ पिंपल एक्ने है उस एरिया पे अप्लाई करें और अप्लाई करके ओवरनाइट के लिए आप सो जाइए। सुबह उठते ही स्किन को नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हैं। अगर आप सुबह पार्टी फंक्शन जाना है तो आपका पिंपल एक्ने को थोड़ा सा रिड्यूस करना है तो आप इस टिप को फॉलो कीजिए। इससे आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे और ओवरनाइट में पिंपल एक्ने भी रिड्यूस हो जाएगा। ये पैक बन चुका है। ये पैक जो है जहाँ पिंपल एक्नी है उस एरिया पे इसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के पहले मेक श्योर आपका स्किन को नॉर्मल पानी से वॉश करें। अगर आप फेस मेकअप है तो मेकअप को अच्छी तरह रिमूव करके क्लीन फेस पे इसको अप्लाई करना है। जहाँ जहाँ पिंपल है उस एरिया पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पूरा फेस पे अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि आप पूरा फेस पे भी अप्लाई कर सकते हो। इससे स्किन जो है ग्लोइंग होगा और इससे पिंपल एक्ने भी रिड्यूस हो जाएंगे क्योंकि इसमें है वाइल्ड टर्मरिक, कस्तूरी हल्दी। ये अपना इसमें high amount of antibacterial properties रहता है। ये आपका स्किन टोन को इम्प्रूव करता है। ये वाइल्ड टर्मरिक कस्तूरी हल्दी से स्किन इन्फेक्शंस दूर होंगे। इसका रेगुलर यूज से स्किन पे टैनिंग दूर होगा, स्किन इन्फेक्शंस भी दूर हो जाएंगे, स्किन भी हेल्दी रहता है और बैक्टीरिया फ्री रहता है। तो इस, इस रेमेडी को फॉलो करें। और आपका स्किन पे अगर आपको एजिंग का प्रॉब्लम है, इससे एजिंग भी स्लो डाउन हो जाता है, स्किन यंगर और ग्लोइंग दिखने लगता है। तो अप्लाई करने के बाद 10 टू 15 मिनट्स स्किन पे, चेहरे पे इस पैक को छोड़ दीजिए। इसके बाद स्किन को नॉर्मल पानी से वॉश कीजिए। सो फ्रेंड्स, ये है फेस पे पिंपल एक्ने मार्क्स को हटाने का तरीका।
अगर आप स्किन को ब्राइटनिंग करना चाहते हैं, स्किन कॉम्प्लेक्शन को फेयर बनाना चाहते हो तो उसके लिए ये फेस पैक्स, ये फेस मास्क यूज़ कर सकते हैं।
इसके लिए आप लेना चाहिए एक बॉल में kaolin clay powder. Kaolin clay powder यहाँ पे ऐड कीजिए। कॉलिन क्ले पाउडर आपको किसी भी सुपरमार्केट में या आयुर्वेदिक स्टोर में या ऑनलाइन में भी अवेलेबल होता है। फ्लिपकार्ट, अमेजन वेबसाइट्स में भी खरीद सकते हैं। कॉलिन क्ले पाउडर एक टाइप ऑफ मुल्तानी मिट्टी भी बोल सकते हैं आप। ये आपका स्किन के लिए, बालों के लिए अच्छा है। इससे आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन भी इम्प्रूव होता है, स्किन भी हेल्दी और रेडिएंट बन जाता है। मैं यहाँ पे small two tablespoon kaolin clay powder ले रही हूँ। इसके बाद इसमें ऐड करना चाहिए थोड़ा सा पिंच ऑफ कस्तूरी हल्दी, वाइल्ड टर्मरिक।
और फाइनली कच्चा दूध रॉ मिल्क ऐड करके तो इसको अच्छी तरह मिक्स करना चाहिए। ये ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। इससे आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन हेल्दी और रेडिएंट रहने के साथ ही साथ आपका स्किन का ग्लो भी बढ़ेगा, आपका स्किन टाइटन और ब्राइटन होता है। ये मास्क हर स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। इसको जब चाहिए आप बना सकते हैं और इससे आपका स्किन हेल्दी रेडिएंट होता है। अच्छे रिजल्ट्स के लिए इस मास्क को वीकली तीन बार अप्लाई कीजिए। आप डेली भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, नुकसान नहीं है। इसको अप्लाई करके मैं रिजल्ट शेयर करूँगी। इस पर अप्लाई करने के पहले फेस को क्लीन रखना इंपॉर्टेंट है। फेस वॉश या क्लेंजर जो आप यूज़ करते हो, क्लीनली फेस को वॉश करके रखिए। इसके बाद क्लीन फेस पे इस मास्क को अप्लाई कीजिए। अंडर एरिया छोड़ के पूरा फेस पे अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि इसमें है कूलिंग क्ले पाउडर। ये कूलिंग क्ले आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करता है और इससे आपका स्किन नॉरिशिंग होगा, हाइड्रेट होगा, क्योंकि इसमें अंदर एक अच्छा दूध रॉ मिल्क। ये आप सेंसिटिव स्किन के लिए सूटेबल है। ये अपना स्किन का एक्सेस ऑयल को प्रिवेंट करके स्किन को हेल्दी और रेडिएंट बना देती है। कूलिंग क्ले जो पाउडर होता है एक टाइप ऑफ फुलर पाउडर है। इससे आप, आपका स्किन हेल्दी और रेडिएंट रहता है और इससे ये वाइट क्ले पाउडर से आपका स्किन क्लीन होगा और आपके पोर्स भी क्लॉग डाउन हो जाएंगे और स्किन पे ब्रेकआउट्स और ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को भी प्रिवेंट करके आपका स्किन को क्लीन क्लियर रखता है और पोर्स का साइज़ को भी मिनिमाइज़ करता है। ये पैक ये हर स्किन टाइप के लिए सूटेबल है, इससे कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस पैक को आप इस तरह अप्लाई करें। अप्लाई करके फाइव टू टेन मिनट्स आपका स्किन के ऊपर ऐसे ही छोड़ दीजिए। इसके बाद वार्म वाटर से आपका स्किन को वॉश करें। ऐसा आप एवरीडे कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो हफ्ते में तीन बार कर सकते हैं। इससे स्किन रेडिएंट और हेल्दी रहेगा और सूथिंग भी होगा। जपनीज स्किन वाइटनिंग सीक्रेट बताने वाली हूँ। इससे आपका चेहरे पर पिगमेंटेशन दूर होगा, आपका skin tone ten shades brighten होता है और आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन इंप्रूव होगा। चेहरे के ऊपर रिंकल्स, फाइन लाइंस भी प्रॉब्लम हट जाएगा। ये काफ़ी इफेक्टिव है, ये एंटी एजिंग स्किन केयर है, हर किसी को यूज़फुल है और ट्राई करना चाहिए क्योंकि इससे आपका स्किन को फ़ायदे हैं। काफ़ी सारे स्किन प्रॉब्लम पे इससे दूर हो जाएंगे। इसके लिए क्लीन बॉल में आप लेना चाहिए चावल का आटा। मैं यहाँ पे एक चम्मच चावल का आटा ले रही हूँ। जपनीज स्किन वाइटनिंग ट्रीटमेंट है, ये अपना स्किन को वाइटनिंग करता है। टेन शेड्स ब्राइटन, आप जो स्किन कलर है उससे दस शेड्स आप ज़्यादा आपका स्किन का रंग को निखार देता है। एक चम्मच चावल का आटा और इसमें ऐड करना है आलू का रस। सिर्फ एक चम्मच लेने से काफ़ी है क्योंकि इंस्टेंट बनाना है तो आप एक चम्मच काफ़ी है। तो थोड़ा सा आलू का रस और इसमें ऐड करना है दही।
दो चम्मच दही ऐड करके फाइन पेस्ट तरह बना लेना चाहिए। बस सिंपल है, एक चम्मच आलू का रस, एक बड़े चम्मच चावल का आटा, दो चम्मच दही। जपनी स्किन वाइटनिंग पैक, इससे स्किन का एजिंग स्लो डाउन होगा, स्किन के सारे प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाएंगे, आपका बॉडी स्किन टोटल हेल्दी रहेगा। ये आप सिर्फ फेस पे नहीं पूरा बॉडी पे लगा सकते हैं, चेहरे पे, हाथ पे, पूरा बॉडी पे लगा सकते हैं। एक स्किन वाइटनिंग ट्रीटमेंट है, ये जपनी स्किन वाइटनिंग ट्रीटमेंट है। इससे चेहरे पे रिंकल्स, फाइन लाइंस दूर होंगे, आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन भी इम्प्रूव होता है। इस पैक को अच्छी तरह मिक्स करना है, जितना अच्छा मिक्स करोगे इस पैक उतना अच्छा तरह बन जाएगा। आप इसको ना एक बार बना के इसको दो तीन दिन तक यूज़ भी कर सकते हैं। अगर आपके पास, अगर आपको ज़्यादा बार बार बनाने का टाइम नहीं है तो आप इसको दो दिन के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं और दो दिन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। फिर दो दिन के बाद दोबारा इसको बना के फिर आप चेहरे के ऊपर अप्लाई कीजिए। यह स्किन वाइटनिंग ट्रीटमेंट है तो आप इसको हर दिन यूज़ करना पड़ता है। तो ऐसा आप एक महीने तक यूज़ करके देखिए, आपका चेहरा इतना चमकदार, ब्राइटनिंग और शाइनी हो जाएगा, आपका स्किन का कलर बहुत इम्प्रूव होता है। ये चेहरा नहीं पूरा बॉडी के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं, फेस और बॉडी के लिए है, काफ़ी इफेक्टिव है। तो इसको अप्लाई करूंगी और इसके फ़ायदे भी मैं बताऊंगी। इसको मैं फेस और हैंड्स पे अप्लाई कर रही हूँ, आप पूरा फेस और पूरा बॉडी पे लगा लीजिए, क्योंकि मैं इसको अंडर फेस पे अप्लाई करना है तो अंडर एरिया छोड़ के पूरा फेस पे अप्लाई कीजिए। एक face whitening, best face whitening remedy है, जो अपनी फेस वाइटनिंग रेमेडी है। इससे अपना स्किन का एजिंग स्लो डाउन होगा, क्योंकि एज की वजह से स्किन का एज स्लो डाउन होता है और इससे आपका एज कम होगा, क्योंकि इसमें अंदर है पोटैटो का जूस, आलू का रस, ये अपना एज को स्लो डाउन करता है। इसमें high amount of anti ageing properties रहता है। ये आपका स्किन के ऊपर रिंकल्स, पिगमेंटेशन को दूर करके आपका स्किन को यंगर और ग्लोइंग बना देता है। प्रीमेच्योर एजिंग को ये अपना स्किन का एजिंग को स्लो डाउन करके स्किन को क्लीन, क्लियर और स्पॉटलेस बना देता है। दही अपना स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, हाइड्रेट रखता है और इससे स्किन का कॉम्प्लेक्शन इंप्रूव होगा और स्किन का टोन भी बढ़ता है। इससे स्किन ग्लोइंग और ब्राइटनिंग होगा। और चावल का आटा है, इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी रहता है, अपना स्किन को अच्छी तरह एक्सप्लोर करता है, स्किन को वाइटनिंग और टाइटनिंग करता है। तो इस तरह आप फेस पे अप्लाई करें। इसके बाद आप ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट के बाद इसको हल्का सा पानी से चेहरे को गीला करके सर्कुलर मोशन में स्क्रब करते हुए इस पैक को रिमूव कीजिए। इससे स्क्रबिंग भी हो जाएगा और चेहरा एक्सफ्लोएट भी होगा और आपका पैक भी मिल जाएगा। तो इससे आपका स्किन डबल क्लेंस होगा, इससे आपका स्किन कलर इंप्रूव होगा, चेहरे पे सारे डेड स्किन सेल्स दूर होंगे, आपका स्किन का कलर इंप्रूव होता है, स्किन का टेक्सचर भी बढ़ जाता है। और अभी मैं इसको हैंड्स के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ।
अभी हैंड्स के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपकी बॉडी पे डार्क बॉडी पार्ट्स है, चाहे under arms, dark under arms, dark knees, dark elbows या प्राइवेट प्राइवेट बॉडी पार्ट्स, इसको आप अप्लाई कीजिए। इससे सारे कालेपन दूर होगा, स्किन का कलर भी इम्प्रूव होता है, स्किन शेड बढ़ता है, स्किन का शेड टेन गुना ज़्यादा बढ़ता है। इससे स्किन पे सारे कालापन दूर होगा और आपका स्किन क्लीन, क्लियर और हेल्दी बन जाएगा। तो मैं इसको हैंड्स के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। आप आपका पूरा बॉडी पे या जहाँ आपका स्किन को लाइटन ब्राइटन कर सकते हो, जहाँ लाइक जैसे कि अंडर आर्म्स, डार्क नेक, उस एरिया पे अप्लाई कीजिए। अप्लाई करके 20 मिनट तक छोड़ना चाहिए। अगर फेस है तो 15 मिनट, बॉडी है तो 20 मिनट के लिए छोड़ना है। 20 मिनट के बाद ये कम्प्लीटली सूख जाएगा, ड्राई हो जाएगा, तब स्किन को नॉर्मल पानी से वॉश कीजिए। मैं आपको रिकमेंड करती हूँ इस प्रोसेस को ना आप शावर करने के टाइम पे अप्लाई करें। थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी बना लीजिए, शावर करने के टाइम पे अप्लाई करके आप शावर करने से इस पैक आसानी से रिमूव भी हो जाएगा, आपका स्किन भी हेल्दी और फ्रेश फील कर सकते हो और ऑल डे आपका बॉडी स्वेट प्रूफ रहेगा और हेल्दी और ग्लोइंग दिखेगा। सो इस टिप को फॉलो कीजिए और इस ट्रीटमेंट को हर दिन यूज़ कीजिए। एक महीने के अंदर आपको विजिबल डिफरेंस दिख जाएगा।
Please subscribe my channel Honey's beauty and health और साइड पे बेल आइकॉन को आप प्रेस करने से मेरे सारे लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स आपको जल्दी से मिल जाती हैं। तो इसके लिए बेल सिंबल को ज़रूर क्लिक कीजिए।